गुड मॉर्निंग टू अल माई डियर स्टुडेंट्स ओनलाइन क्लास में क्लास 4 फिर से आप लोग का स्वागत है स्टुडेंट्स पिछले वीडियो में आप लोग का देली धारुल हुकुमत चैप्टर में पढ़ाई थी और इसके वर्ड बिनिंग कराई थी आज आप लोग का होगा दर्जेल जुम्लों में चार मतबादिल दिये गए हैं आपको जवाब में सही मतबादिल पर निशान लगाना है यहां देली में बहुत सी तारीखी इमारते हैं, फैक्टरिया हैं, नदिया हैं या सड़के हैं, तो देली में बहुत सी तारीखी इमारते हैं, सही हो जाएगा, यहां है देली का लाल किला और जामा मजीद को बनवाया था, अकबर ने, जहांगीर ने, हुमायू ने और शा ज यहाने बनमाया था लोटस टेमपल राश्टपती भवन कुतुम मिनार और कनाट पलेस हैं देली में बंबई में कलकत्ता में लखनौ में तो यहां होगा देली में सही होगा बंबई कलकत्ता लखनौ नहीं होगा यहां है राश्टपती भवन में जो बागीचा है इसका नाम है कमल गार्डन नहीं होगा राजपुत गार्डन ये भी नहीं, मुगल गार्डन ये सही होगा नहरू गार्डन ये भी नहीं होगा, यहां होगा मुगल गार्डन राश्पती भावन में जो बागीचा है इसका नाम मुगल गार्डन है यहां इन लफजों के वाहिद अलफाज लिखें बिरादरियों बिरादरियों कहोगा बिरादरी शहरों कहोगा शहर इमारतों कहोगा इमारत किले कहोगा किला बाध्षाहों कहोगा बाध्षाह यहां है नीचे लिखें सवालों के जवाब लिखें फर्स्ट में हमारे मुल्क का दारुल हुकुमत कहा है इसका अंसर होगा देली में हमारे मुल्क का दारुल हुकुमत कहा है देली में देली का सबसे बड़ी खासियत क्या है अंसर होगा देली हमारे मुल्क का दारुल हुकुमत है जो सहर बहुत पुराना है इस सहर में हमारे और राष्ट पती रहते हैं इस जगह लाल तिला जामा मस्जित वाके हैं जिसे शाजहां बनवाया शाजहां ने बनवाया था वंस एगें देली हमारे मुल्क का राज का दारिन रुकुमत है जो सहर बहुत पुराना है इस सहर में हमारे मुल्क के परधानमंत्री और राष्ट पती रहते हैं इस जगह लाल किला जामा मस्जित वाके हैं जिसे शाजहां ने बनवाया था थर्ड में है देली का लाल किला किसका बनवाया हुआ है अंसर होगा देली का लाल किला शाजहां ने बनवाया है सुप्रीम कोर्ट और राश्पती भावन कहा है एंसर होगा देली में देली में फाइब में है देली के तीन मश्वूर बाजारों के नाम लिखिये एंसर होगा सदर बाजार, चांदनी चौक और चौर बाजार मश्वूर है सदर बाजार, चांदनी चौक और चौर बाजार मश्वूर है तो बच्चो आप लोग इसको अपनी अपनी कौपी में और बुक में लिखिये और इसको याद करिए थेंक्यू